frequency का SI unit क्या होता है? frequency के यूनिट चैप्टर टू चैप्टर बदलते रहते हैं, इसलिए जो चैप्टर आप पढ़ रहे हैं उसके हिसाब से यूनिट को याद रखिए। frequency का SI unit होता है हर्ट्ज। हर्ट्ज की जगह पर आप पर सेकंड भी यूज कर सकते हैं, दोनों के मतलब सेम होते हैं। हर्ट्ज के लिए सिंबल में एच जेड लिखा जाता है, जबकि पर सेकंड के लिए सिंबॉलिक फॉर्म में एस के ऊपर पावर में माइनस वन लिखा जाता है, जिसको हम पर सेकंड कहते हैं। पर सेकंड, सेकंड इनवर्स, इनवर्स मतलब वन अपॉन सेकंड, इस तरीके से आप कह सकते हैं। frequency के कुछ और ऐसा यूनिट्स भी हो सकते हैं, जैसे कि R P S, C P S, W P S, O P S। ये क्या होते हैं ये देखते हैं। आरपीएस के दो मतलब हो सकते हैं, रेवोल्यूशन पर सेकेंड या फिर रोटेशन पर सेकेंड। रेवोल्यूशन पर सेकेंड ये सर्कुलर मोशन चैप्टर में होता है, रोटेशन पर सेकेंड ये रोटेशनल मोशन चैप्टर में होता है। साइकिल पर सेकेंड मतलब कि सीपीएस होता है। ये भी आपको जो चैप्टर में साइकिल्स दिखे, जैसे कि फॉर एग्जांपल आप बात करें सर्कुलर मोशन, तो वहां पे यूज किया जा सकता है। वेव पर सेकेंड मतलब कि डब्ल्यूपीएस होता है, ये आपको ऑसिलेशन में या फिर आपका जो चैप्टर हो गया साउंड से रिलेटेड, उसके अंदर जहाँ पे वेव्स है, फॉर एग्जांपल साउंड वेव्स होती है, उसके हिसाब से वेव वाले चैप्टर्स में आपको ये मिल जाएगा, ये यूनिट यूज करना पड़ेगा, डब्ल्यूपीएस करना पड़ सकता है। हर्ट्ज भी हो सकता है, ये भी हो सकता है। तो जिस हिसाब का सम होगा, जिस हिसाब का चैप्टर होगा, उस हिसाब से आपको ऐसा यूनिट डिसाइड करना होगा। ओपीएस ऑसिलेशन नाम के जो चैप्टर है, एसएचएम भी कहते हैं, सिंपल हार्मोनिक मोशन या फिर ऑसिलेशन, ये चैप्टर्स में आपको ओपीएस मतलब कि ऑसिलेशन पर सेकंड भी यूज करना पड़ सकता है। हर्ट्ज भी आपको मिल सकता है, हर्ट्ज पर सेकेंड ये तो है ही SI unit, उसके अलावा कुछ कुछ जगह पे ये सारे SI unit यूज किए होते हैं, जैसे कि RPS, CPS, WPS, OPS. Hertz का स्पेलिंग आप देखेंगे तो स्मॉल एच से स्टार्ट होता है और सिंबॉलिक फॉर्म में कैपिटल एच और स्मॉल जेड लिखा जाता है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि यह साइंटिस्ट के नाम पे से लिखा गया है, इसीलिए ऐसा होता है। इसीलिए स्पेलिंग लिखते समय स्मॉल से स्टार्ट होगा और एच जेड सिंबल लिखते समय कैपिटल एच और स्मॉल जेड का उपयोग होगा, क्योंकि ये दो अक्षर में है। तो साइंटिस्ट के नाम से स्टार्ट होता है, इसीलिए सिंबल हमेशा कैपिटल से होना चाहिए। जैसे न्यूटन में कैपिटल एन आता है, only capital N, small N आप नहीं यूज कर सकते हो वहां पे। नाम के लिए नहीं बोल रहा हूँ, सिंबल के लिए बोल रहा हूँ। तो सिंबल्स और नाम दोनों चीजें याद रख सकते हैं। ऐसे ही हर चीज से रिलेटेड मैं वीडियो बनाते रहता हूँ ताकि आपको हर एक कंसेप्ट में क्लैरिटी रहे। चलो इसी के साथ मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye. Cations, anions, anode और कैथोड के सच को जानने के लिए आप इस वीडियो के थंबनेल को जरूर से ढूंढिए और देखिए।